चलिए आज आप लोगों के साथ ब्रेड सैंडविच का रेसिपी शेयर करती हूँ, जो बहुत ही टेस्टी होते हैं और बहुत ही कम समय में बन भी जाता है। इसके बनाने के लिए उबले हुए आलू, गाजर, प्याज, टमाटर, ये सारी सब्जियाँ ली हूँ मैं। और यहाँ पर चटनी में टोमेटो केचप और ग्रीन चटनी, ये पैकेट वाला ग्रीन चटनी है, आप धनिया पत्ती से भी बना सकते हैं। काली मिर्च पाउडर, धनिया पत्ती की जो हरी चटनी होती है ग्रीन चटनी, ये मेरे चैनल के शॉर्ट्स में है, आप लोग जा कर के देख सकते हैं। यहाँ पर चार स्लाइस ब्राउन ब्रेड ली हूँ मैं, आप वाइट ब्रेड भी ले सकते हैं। और यहाँ पर मैं घी लगाई हूँ, आप घी के जगह पर बटर का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। और घी, पहला लेयर घी, उसके ऊपर टोमेटो केचप इस तरह से लगा दीजिए। देखिए बहुत ही इजी रेसिपी है और बहुत क्विक रेसिपी है और बहुत हेल्दी भी है, क्योंकि इसके अंदर ढेर सारे सब्जियां मैं डालने वाली हूँ। आप अपने अनुसार भी सब्जियां ले सकते हैं जो आपको पसंद हो। कैप्सिकम भी ले सकते हैं, मशरूम को बॉईल करके ले सकते हैं। यहाँ पर मैं सिर्फ बॉईल किया हुआ आलू ली हूँ। गाजर, प्याज, टमाटर और बॉईल किए हुए आलू को इस तरह से सारे सब्जियों को आप स्लाइस में कट कर लीजिए और डाल दीजिए। और दूसरे साइड का जो ब्रेड है उस पर ग्रीन चटनी, ये पैकेट वाला ग्रीन चटनी मैं इस्तेमाल कर रही हूँ। आप घर में बना करके धनिया पत्ती, लहसुन, टमाटर जैसा टेस्ट आपको पसंद हो बना सकते हैं। वैसे रेसिपी मेरे चैनल के शॉर्ट्स में है, देख सकते हैं। इस तरह से थोड़ा सा नमक, ऊपर से नमक डाल रही हूँ मैं, थोड़ा सा चाट मसाला, थोड़ी सी काली मिर्च पाउडर। मसाले आप अपने टेस्ट के अनुसार बढ़ा भी सकते हैं। और चीज़, चीज़ ऑप्शनल है, डालना चाहे तो डालिए, नहीं डालना चाहे तो कोई बात नहीं, डालेंगे तो ज़्यादा टेस्टी बनेगा। और ऊपर से ग्रीन चटनी वाला ब्रेड ऐसे आप लगा दीजिए, थोड़ा सा हल्का सा अपने हाथ से प्रेस कीजिए, बस हो गया। इस तरह से थोड़ा सा प्रेस करके सेट कर दीजिए। और यहाँ पर तवा मेरा गरम है, इस पर आप घी की जगह पर बटर भी लगा सकते हैं, ग्रीस कर सकते हैं। मैं घी से ग्रीस की हूँ तवा को। इस तरह से रखिए और कवर करके एक से डेढ़ मिनट तक रहने दीजिए, जिससे हमारा चीज़ थोड़ा सा पतला हो जाए, मेल्ट हो जाए। डेढ़ मिनट हो गए, एक साइड से फ्लिप कर दिया, दूसरे साइड से, दूसरे साइड से भी हमें एक से डेढ़ मिनट, लगभग मैं डेढ़ मिनट इसको रोस्ट की हूँ। फिर से ढक दीजिए। बस ये हमारा क्विक रेसिपी बन करके तैयार है।
जो थोड़ी छोटी भूख रहती है शाम के समय में, मॉर्निंग में, कभी भी आप क्विकली इसको बनाइए और खा लीजिए। थोड़ा सा घी ऊपर से मैं लगा रही हूँ, आप बटर भी लगा सकते हैं। आप लोगों को ये रेसिपी पसंद आएगी ज़रूर मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, रेसिपी को ढेर सारा शेयर कीजिएगा, लाइक कीजिएगा, कमेंट कीजिएगा। दोनों साइड से रोस्ट करने के बाद ऊपर से थोड़ा सा मैं चीज़ डाल रही हूँ। आप चीज़ की मात्रा बढ़ा भी सकते हैं, घटा भी सकते हैं, नहीं भी डाल सकते हैं। इस तरह से थोड़ा सा चीज़ को मैं ग्रेट करके ऊपर से डाल रही हूँ। चलिए अब इसको कट करती हूँ। देख सकते हैं कितने अच्छे लग रहे हैं और इतने सारे वेजिटेबल्स अंदर में हैं तो ये हेल्दी है ही, टेस्टी तो है ही। देखिए बस फटाफट ये हमारी ब्रेड सैंडविच बन करके तैयार है। मिलते हैं अगले रेसिपीज़ के साथ। Thank you.